हेलो बच्चों, आज हम solution चैप्टर का सेवंथ लेक्चर लेकर आए हैं, जिसमें हम depression in Freezing Point के बारे में स्टडी करने वाले हैं। Depression in Freezing Point ये solution चैप्टर के अकॉर्डिंग थर्ड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। तो हम depression in Freezing Point को समझने के पहले what is colligative properties ये जान लेते हैं, और इसके कॉलिगेटिव के प्रॉपर्टीज ऑफ solution के बारे में मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में इसको एक्सप्लेन किया हुआ है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप उसे रिफर कर लें, तभी आप ये इस टॉपिक को अच्छे से समझ में आएगा। वैसे मैं सरल शब्दों में, इजी वर्ड्स में अभी थोड़ा सा आपको कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज क्या होती है ये भी बता देता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, और यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। ठीक है, चलिए तो depression in Freezing Point आज का हमारा मेन टॉपिक है। तो इसको समझने के लिए आ, मैंने यहाँ पर कुछ डेफिनेशन आपके सामने लिख रखा है। इस डेफिनेशन को मैं लास्ट में डिक्टेट करने वाला हूं और लास्ट में आप पेन और कॉपी लेकर इसे लिखने वाले हैं, बट उसके पहले हम कुछ एग्जांपल से इसको पूरा समझ लेते हैं। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। तो depression in Freezing Point एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या होती है? कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी solution की वो प्रॉपर्टी होती है, ये solution का एक गुण होता है जो solution में डिसॉल्व नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट के पार्टिकल्स के नंबर पे डिपेंड करता है। ठीक है, डेफिनेशन को समझने के लिए चलिए मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं ताकि आपको डेफिनेशन और क्लियरली समझ में आ गए। Let us consider I am having a water, ठीक है, प्योर वाटर है। ठीक, प्योर वाटर का आपको पता होगा Freezing Point कितना होता है, तो आप बोलोगे zero degree centigrade normal atmospheric pressure पे। और प्योर वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है, तो आप बोलोगे हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड होता है। ठीक है, चलिए आप कम से कम ये बात तो याद रखने वाले हैं जो मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूं। अब यदि आपने इसमें कुछ शुगर डिसॉल्व कर दिया या any of the non volatile solute you are going to dissolve, ठीक है, तो क्या उस solution का मतलब अब solution हो गया है उसका बॉइलिंग पॉइंट हंड्रेड रहेगा? नहीं। क्या उसका Freezing Point zero degree centigrade रहेगा? नहीं। तो Whenever you are adding sugar into the water, the freezing point of that solution becomes less than zero. मतलब Freezing Point अब हो जाएगा, सपोज कर लेते हैं माइनस टू डिग्री सेंटीग्रेड हो गया after adding some little amount of sugar. जब मैं कुछ शुगर की क्वांटिटी ऐड कर दिया तो वाटर का जो, जो Freezing Point है वो माइनस टू डिग्री सेंटीग्रेड हो गया, मतलब कम हो गया। साइमल्टेनियसली यदि मैं शुगर ऐड करता हूं तो इसका Freezing Point अब हो जाएगा 102 डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब बढ़ गया, इधर कम हो गया इधर बढ़ गया। बस आपको यही याद रखना है, that's it. क्या याद रखना है कि व्हेनेवर, जब भी आप शुगर या कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड करते हैं तो उसके Freezing Point में कमी आती है और बॉइलिंग पॉइंट में वृद्धि होती है। जितना भी ये Freezing Point कम हुआ इसको हम कहते हैं डेल्टा टी एफ। ये जो मैंने ऊपर में लिख रखा है डेल्टा टी एफ, ये कितना कम हुआ, इसी को ही हम बोलते हैं depression in Freezing Point. और शायद याद होगा आपको, यदि बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया तो इसको हम बोलते हैं delta T B, B stand for boiling point, और इसका टर्म है elevation in boiling point, boiling point में वृद्धि। अब जितना ज्यादा शुगर ऐड करते जाओगे ये Freezing Point उतना कम होता जाएगा, और जितना ज्यादा शुगर ऐड करते जाओगे ये फ्रीजिंग बॉइलिंग पॉइंट उतना ही बढ़ता जाएगा। This property of solution is known as colligative properties of solution. चलिए अब फोकस करते हैं Freezing Point पे। Freezing Point क्या होता है, ठीक है, तो Freezing Point ये एक प्रकार का टेम्परेचर है। क्या है? It is a temperature. ये वो टेम्परेचर है जिसमें कोई लिक्विड सब्सटेंस क्या होता है, फ्रीज होता है, जम जाता है। ठीक है, वो टेम्परेचर जिसमें कोई लिक्विड सब्सटेंस फ्रीज हो जाता है उसे हम Freezing Point कहते हैं। ये तो कोई भी बच्चा भी बता देगा यदि आप उसको एक्सप्लेन कर देंगे, लेकिन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आने के बाद Freezing Point का डेफिनेशन कुछ थोड़ा चेंज हो जाएगा। वो चेंजेस क्या है? तो Freezing Point एक टेम्परेचर है, ये वो टेम्परेचर है जिस टेम्परेचर पर vapour pressure of liquid is equal to the vapour pressure of solid. Freeze का मतलब होता है जमना, जमना मतलब लिक्विड का सॉलिड में कन्वर्ट होना। तो कोई भी लिक्विड सॉलिड में तभी कन्वर्ट होगा जब उसका लिक्विड फेस में वेपर प्रेशर और सॉलिड फेस में वेपर प्रेशर इक्वल हो जाए। ठीक है, चलिए इस बात को हम ग्राफ से समझते हैं। बट ग्राफ से समझने, ग्राफ में समझने से पहले मैं आपको इजी वर्ड्स में ये कह देता हूं कि आखिर pure solution, sorry, pure solvent का जो Freezing Point होता है वो solution के Freezing Point से ज्यादा होता है। देख सकते हो ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है और ये माइनस टू है। माइनस टू किसका है? solution का। जीरो किसका है? सॉल्वेंट का। तो एक बात तो मैं लिख लेता हूं जो आपको लर्न करना है कि मेरे पास में सॉल्वेंट है, प्योर सॉल्वेंट है, इसका जो Freezing Point होता है that is greater than solution, इसका जो Freezing Point है, तो Freezing Point solution का कम होता है, सॉल्वेंट का ज्यादा होता है। ठीक है, ये बात आप याद रखिएगा। अब आपको एक बात समझ लेते हैं कि आखिर ऐसा क्यों होता है कि solution का जो Freezing Point होता है वो सॉल्वेंट के Freezing Point से कम होता है। तो ऐसा आप ये समझ सकते हो कि यदि किसी सब्सटेंस को फ्रीज करना है, इसका मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग ये है कि यदि आप किसी सब्सटेंस को फ्रीज कर रहे हैं तो इसका मीनिंग ये है कि आप उसके मॉलिक्यूल्स को एक प्रॉपर मैनर में अरेंज कर रहे हैं। फ्रीज का मतलब तो होता है जमना, जमा रहे हैं एक प्रॉपर मैनर पे। ठीक है, तो यदि मैं यहां पर लेता हूं प्योर सॉल्वेंट, तो ये है प्योर सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स। ठीक, अब यदि आप इसमें कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर दें, कुछ दूसरा पदार्थ ऐड कर दें, कोई दूसरा सब्सटेंस ऐड कर दें, तब क्या होगा? आप खुद सोचो कि इस मॉलिक्यूल्स को जब वो प्योर था तो अरेंज आसानी से हो जा रहा था, अरेंज हो गया या आसानी से जम गया। लेकिन यदि आपने कुछ और एडिशनल मॉलिक्यूल्स डाल दिए तो इसके जमने में डिस्टर्बेंस क्रिएट हो गया। वही डिस्टर्बेंस solution के Freezing Point को कम कर देता है। आ गया समझ में? एक बार मैं फिर से बोल देता हूं, फ्रीजिंग का मतलब होता है जमना, जमने का मतलब होता है इसके मॉलिक्यूल्स का प्रॉपरली अपने मैनर में अरेंज होना। लेकिन यदि आप कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर देते हैं तो उसको अरेंज होने में, मॉलिक्यूल्स को अरेंज होने में थोड़ा प्रॉब्लम आता है, इसीलिए ये बोल सकते हैं कि थोड़ा ज्यादा समय लग जाता है।
इसीलिए Freezing Point में क्या आ जाती है, कमी आ जाती है, वो और देर से फ्रीज होगा। जैसे वाटर का बॉइलिंग Freezing Point कितना है, 0 डिग्री सेंटीग्रेड, उसमें कुछ मिला दिए तो Freezing Point कितना हो गया, माइनस टू, मतलब वो और कम टेम्परेचर पे फ्रीज होगा और देरी से फ्रीज होगा। क्लियर हो गया, ये बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट हो गया। चलिए अब इसको एक ग्राफ के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको एनसीईआरटी में भी ग्राफ मिल जाएगा कि आखिर इसका क्या कॉन्सेप्ट है। तो आप ये ग्राफ देखिएगा और पेन कॉपी लें और जरूर इस ग्राफ को बना लें। थोड़ा सा ग्राफ को समझना पड़ेगा आपको। देखिए इसमें मैं एक, एक पुरानी बातें भी आपको याद करनी होंगी। ये this graph is going to be plotted between the vapour pressure and temperature. तो हम ये जानते हैं कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा वेपर प्रेशर बढ़ता है, ठीक है, क्योंकि सिंपल सी बात है, टेम्परेचर बढ़ाओगे वेपर ज्यादा प्रोड्यूस होगा, वेपर प्रोड्यूस होगा मतलब वेपर प्रेशर बढ़ेगा, ठीक है। तो आ, और दूसरी बात मुझे ये भी पता है जो मैं आपको प्रीवियस लेक्चर में बता चुका हूं कि वेपर प्रेशर किसका, सॉल्वेंट का, is always greater than vapour pressure of solution. क्योंकि वेपर प्रेशर सॉल्वेंट का ज्यादा इसलिए होता है क्योंकि वो प्योर है। यदि आप उसमें सॉल्यूट ऐड कर देंगे तो वो solution हो गया। solution का वेपर प्रेशर कम इसलिए होता है क्योंकि वेपर बनने के चांसेस वहां पर कम होंगे। तो ग्राफ में यदि आप नोटिस करोगे तो मैं यहां पर एक ग्राफ बना देता हूं। ये ग्राफ मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में भी बता रखा है, ये ऐसा कुछ ग्राफ बनेगा। ये इस यहां पर ये ग्राफ, ये कर्व ऊपर है मतलब इसके करस्पॉन्डिंग वेपर प्रेशर ज्यादा है, यहां पर ये कर्व नीचे है मतलब करस्पॉन्डिंग वेपर प्रेशर कम है। तो डेफिनेटली ये कर्व किसके लिए है, ये वेपर प्रेशर ज्यादा है मतलब ये कर्व किसके लिए होना चाहिए, सॉल्वेंट के लिए। ये कर्व किसके लिए होना चाहिए, solution के लिए। क्लियर हो गया। एक बात और हम समझ लेते हैं कि ये मैं लिक्विड फेस के लिए ये कर्व मैंने प्लॉट किया हुआ है लिक्विड फेस के लिए, ठीक है। अब मैं सॉलिड फेस के लिए भी एक कर्व प्लॉट कर लेता हूं जो कुछ ऐसा होगा। स्ट्रेट लाइन तो नहीं है, it is curve like a curve, ठीक है, सॉलिड फेस के लिए, ठीक है। रफ हैंड से ड्रॉ किया हुआ है, आप कर्व को बुक से भी देख सकते हैं, बट यहां पर केयरफुली समझ लें, ठीक है। ये सॉलिड फेस के लिए कर्व मैंने ड्रॉ किया है। अब ये कहता है कि यदि मैं टेम्परेचर को कम करूं तो वेपर प्रेशर भी कम होगा। तो देखिए मैं टेम्परेचर को कम किया, कम किया, कम किया तो मुझे वेपर प्रेशर भी कम होता गया, मतलब ग्राफ में मैं नीचे आ रहा हूं। साइमल्टेनियसली यहां पर भी मैं वेपर प्रेशर को कम, सॉरी टेम्परेचर को कम करूं तो वेपर प्रेशर कम होगा, कम होगा, कम होगा और वो यहां पर मिल गया। ये एक ऐसा पॉइंट है जहां पर सॉलिड फेस पे जो वेपर प्रेशर है लिक्विड फेस के वेपर प्रेशर के इक्वल हो गया। ये किसके लिए है? solution के लिए। ठीक है, वैसे ही आप देखिएगा ये एक ऐसा पॉइंट है जहां पर लिक्विड फेस में जो वेपर प्रेशर है वो सॉलिड फेस में वेपर प्रेशर के इक्वल हो गया इस पॉइंट पे। किसके लिए ये पॉइंट मैंने प्लॉट किया है? सॉल्वेंट के लिए। तो ये जो करस्पॉन्डिंग टेम्परेचर है, इस टेम्परेचर पे सपोज इसको मैं कह देता हूं ये है T2 और ये है सपोज T1। ठीक है, तो ये T2 किसके करस्पॉन्डिंग आ रहा है? सॉल्वेंट के करस्पॉन्डिंग है। T1 किसके करस्पॉन्डिंग है? solution के करस्पॉन्डिंग है। और यहां पर आपको दिख रहा है T2 is greater than T1, T2 is greater than T1। और यहां पर भी आपको दिख रहा है कि इस पॉइंट पे लिक्विड फेस और सॉलिड फेस का वेपर प्रेशर देखो सेम आ रहा है। इस पॉइंट पे लिक्विड फेस और सॉलिड फेस का वेपर प्रेशर सेम आ रहा है। मतलब आपको यहां पर हमने बता रखा है कि vapour phase, vapour pressure liquid is equal to vapour pressure of solid. यदि दोनों सेम हो जाए तो यही क्या है? Freezing Point, यहां हमने लिख रखा है। ठीक है, तो मतलब T1 और T2 यहां जो क्या है ये है Freezing Point. अब T2 किसके करस्पॉन्डिंग है? सॉल्वेंट के करस्पॉन्डिंग है। मतलब मैं यहां पर बोल दिया व्हाट इज T2, तो T2 बोलोगे आप वेपर सॉरी सॉरी T2 क्या है ये? Freezing point of solvent. And what is T1, तो this is freezing point of solution. ठीक है, क्लियर हो गया। जैसा कि हमने कहा था अभी कि T1 मतलब solution का जो Freezing Point है वो सॉल्वेंट के Freezing Point से कम होता है। ठीक है, अच्छा अब देखिएगा यदि T2 की वैल्यू बड़ी है, T1 T2 मैंने यहां पर मेंशन कर दिया है, T2 की वैल्यू बड़ी है, T1 की वैल्यू छोटी है, तो T2 माइनस T1 का भी कुछ ना कुछ डिफरेंस होगा, होगा कि नहीं होगा? इसी डिफरेंस को हमने क्या कहा? Delta TF। Delta TF मैंने क्या बता रखा है ऊपर में, देखो depression in Freezing Point, यही है depression in Freezing Point. Clear हो गया। चलिए अब देख लेते हैं, हमने जो आपको डेफिनेशन लिख रखा है स्टार्टिंग में वो थोड़ा सा डिक्टेट कर देते हैं। देखो Freezing Point, हिमांक कहते हैं हिंदी में, the temperature at which liquid substance freezes, मैंने बता दिया। The temperature at which the vapour pressure of liquid is equal to the vapour pressure of solid. ठीक है, और यहां तीसरी बात लिख दी है मैंने, the freezing point of solution containing non volatile solute, जिसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट हो, is less than the freezing point of pure solvent. मतलब मैंने यहां पर कहा दिया कि Freezing Point किसका, solution का, ये कम होता है किससे, Freezing Point सॉल्वेंट। ठीक है, now delta T F that is called depression in freezing point, और ये मैं लिख देता हूं that is called depression in freezing point. चलिए आप वीडियो को पॉज करें और पूरा नोट्स पेन कॉपी लेकर बनाएं। ठीक है, ग्राफ भी जरूर प्लॉट कर लें, ग्राफ इंपॉर्टेंट है, आपको ये बोर्ड में पूछ लिया जाता है। ठीक है, चलिए अब आगे देख लेते हैं। तो depression in Freezing Point जो डेल्टा टी एफ होता है ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी मतलब ये मोलैलिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। क्या है ये, स्मॉल एम, मैं चलिए इसको लिख देता हूं, मोलैलिटी ऑफ solution है ये। ठीक है, तो delta T F is directly proportional to, या मैं इक्वल टू का साइन इंट्रोड्यूस कर देता हूं और एक कांस्टेंट इंट्रोड्यूस कर देता हूं K F into M. What is M? Molality of solution. What is K F? K F is called molal depression constant. Molal elevation constant हमने पहले, पहले लेक्चर में पढ़ रखा है, साइमल्टेनियसली यहां पर मोलल depression कांस्टेंट। यूनिट क्या होगा इस के एफ का, तो यूनिट आप देख लो, unit K F is equal to delta T F. Delta T F का यूनिट ये टेम्परेचर डिफरेंस है, मतलब केल्विन या डिग्री सेंटीग्रेड में, डिवाइडेड बाय एम। एम का यूनिट होता है मोल पर केजी, तो ये केजी अपॉन मोल। ठीक है, ये नीचे आ गया मोल पर KG. Value of, value of K F for water ये होता है 1.86 केल्विन केजी पर मोल। अब के एफ को डिफाइन कर लेते हैं। What is K F? K F is a constant, एक कांस्टेंट है। ठीक है, कभी भी किसी भी कांस्टेंट को समझना है तो उस इक्वेशन में, जैसे कि मेरे पास में ये इक्वेशन है, सारे पैरामीटर को 1 कंसीडर कर लो जो कांस्टेंट के साथ में इंक्लूडेड है। ठीक है, तो चलिए कंसीडर कर लेते हैं। सपोज के एफ को डिफाइन करना है तो एम को मैं 1 कंसीडर कर लेता हूं। 1 मतलब solution की मोलैलिटी 1 है। 1 मीन्स क्या हो गया, unit 1 mole per KG. What does it mean? तो के एफ एक्चुअली में, के एफ एक्चुअली में होता है डेल्टा टीबी के equal. K F is equal to delta TB.
कब हो जाएगा ये इक्वल? जब solution में डिसॉल्व नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट के वन मोल हो वन केजी ऑफ सॉल्वेंट में। चलिए अब मैं इसको डेफिनेशन को लिख देता हूं, जो बोला हूं वही लिख लो, लिखने वाला हूं। ये कंडीशंस को वर्ड्स में लिख लो। क्या हो गया? Molal depression constant is equal to, ये देखो ये इक्वल है, इज इक्वल टू किसके इक्वल है? Depression in freezing point when, ये इक्वल कब होगा वो लिख लो, when one mole of non volatile solute dissolve in 1 kg of solvent. तो डेफिनेशन को याद नहीं करना है, चाहे हिंदी मीडियम के बच्चे हो चाहे इंग्लिश मीडियम के बच्चे हो, समझना है। क्या समझा आपने कि मेरे पास में एक केजी सॉल्वेंट है, उसमें मैं one mole of non volatile solute dissolve कर दूं तो उसके Freezing Point में जितनी कमी आती है उसी को ही मैंने के एफ या मोलल depression कांस्टेंट कहा दिया है। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे न्यूमेरिकल्स लाने वाला हूं और उम्मीद करता हूं कि ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। और एक बार फिर हम आपको रिक्वेस्ट करते हैं कि यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरा नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको इमीडिएटली मिल जाए। Thank you very much.